Friends, welcome back to my YouTube channel biology with Preeti. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आई हूँ। आप वीडियो में देख रहे होंगे ये मॉडल पेपर है, प्रैक्टिस सेट है chemistry का, रसायन विज्ञान का, कक्षा बारह का। तो आने वाले जो बोर्ड की परीक्षाएँ हैं उसमें ये chemistry का एक मॉडल पेपर है, प्रैक्टिस सेट है। तो ये जो मॉडल पेपर है ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है कैरी करता है। मींस इससे बोर्ड में chemistry का जो एग्ज़ाम है उस उसके बहुत सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है इसमें हैं और इन क्वेश्चंस के एग्ज़ाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मींस ये पेपर जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो है उन्हें कंटेन करता है। तो चलिए देखते हैं ये प्रैक्टिस सेट जो है ये इसका क्या-क्या क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। तो उसमें ये जो पेपर है रसायन विज्ञान का कक्षा बारह का, ये टोटल सेवेंटी मार्क्स का पेपर है, सत्तर नंबर का ये पेपर है और इसमें टाइम जो है वो तीन घंटे है। तो सेवेंटी नंबर का ये पेपर है और तीन घंटे का ये एग्ज़ाम है। और इसके इंस्ट्रक्शंस क्या-क्या हैं, इस पेपर में थर्टी क्वेश्चन है, थर्टी क्वेश्चन है। इस प्रैक्टिस सेट में आने वाला जो पेपर होगा उसका भी जो आ, उसमें भी जो सेक्शंस होंगे, जो पेपर होगा इसी तरह होगा, उसमें भी थर्टी क्वेश्चंस होंगे और सभी क्वेश्चंस जो होंगे इम्पोर्टेंट होंगे। तो इस प्रैक्टिस सेट में एक से आठ तक के जो क्वेश्चंस हैं वो एक नंबर के हैं, वो एक नंबर कैरी करते हैं। और नौ से अट्ठारह तक के जो क्वेश्चंस हैं वो दो नंबर के हैं। देन उन्नीस से सत्ताईस तक के जो क्वेश्चंस हैं वो तीन नंबर के हैं और अट्ठाईस से तीस तक के जो क्वेश्चन हैं वो पाँच नंबर के हैं। तो इस तरह से ये पेपर जो है सेक्शंस में डिवाइड किया गया है कि एक से आठ तक के क्वेश्चन एक नंबर का है, नौ से अट्ठारह तक के दो नंबर के हैं, उन्नीस से सत्ताईस तक के क्वेश्चन तीन नंबर के हैं और देन अट्ठाईस से तीस तक के जो क्वेश्चंस हैं उनकी मार्किंग पाँच है, वो पाँच नंबर के हैं। और सभी क्वेश्चंस जो हैं हमें करने हैं, इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो अब हम देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो फर्स्ट सेक्शन जो है पेपर का, आने वाले जो बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे उसमें सबसे पहले हमें ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलते हैं। हमें चार ऑप्शन दे रखेंगे, दे के रखेंगे, उनमें से हमें एक आंसर को सिलेक्ट करके सही आंसर पर टिक लगाना है। तो पहला जो क्वेश्चन है, पर्पल ऑफ कासियस क्या है? तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एक नंबर में पूछा गया है पर्पल ऑफ कासियस क्या है। तो उसमें ऑप्शंस दे रखे हैं A S two S three sol या ए you soul या सल्फर सोल या एफ ई ओ एच का होल ट्वाइस थ्री सोल। तो हमें इनमें से एक राइट आंसर लगाना है। तो जैसे इसमें इसका आंसर है A U sol. A U sol क्या है? पर्पो, पर्पल ऑफ कासियस है। तो ये क्वेश्चन जो है एक नंबर का है। देन सेकंड जो ऑब्जेक्टिव है वो है ग्रेबियल थैलीमाइड संश्लेषण का प्रयोग किसके विरंचन के लिए किया जाता है। ये भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एक नंबर में पूछा गया है, फोर ऑप्शंस दिए गए हैं।
First amine, second amine, third amine या ये सभी। तो हमें इसमें भी राइट आंसर सेलेक्ट करके लगाना है। तो जैसे इसका आंसर है ए, फर्स्ट एमीन। तो ग्रेबिल थेडिमाइल संश्लेषण का प्रयोग फर्स्ट एमीन के विरंचन के लिए किया जाता है, तो इसका ये राइट आंसर होगा। Then third जो ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, पूछा है मोनोसैकेराइड का उदाहरण है। तो मोनोसैकेराइड्स का हमें उदाहरण बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, ग्लूकोज, लैक्टोज, माल्टोज, स्टार्च। तो ग्लूकोज क्या है, एक मोनोसैकेराइड है, तो ये मोनोसैकेराइड का एग्जाम्पल है। तो आप राइट आंसर देके एक नंबर पा सकते हैं। Then four जो ऑब्जेक्टिव है के सी ओ, सी ओ का होल ट्वाइस फोर में कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या है। इसमें हमें कोबाल्ट सी ओ जो है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बतानी है। तो उसमें कोबाल्ट की जो ऑक्सीडेशन संख्या है उसके इन्होंने एग्जाम्पल्स डाले हैं। क्या वो प्लस वन होती है, क्या प्लस थ्री होती है, या माइनस वन होती है, या माइनस थ्री होती है। तो जैसे इसमें कोबाल्ट की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो माइनस वन है, तो आप राइट आंसर देकर एक नंबर पा सकते हैं। Then five जो क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव ना पूछ के आपको सब्जेक्टिव पूछ सकता है, मीन्स आपको एक लाइन में उसका आंसर देना होता है। तो यहाँ पूछा गया है ईथर जल में अविलेय क्यों है, आपको सिर्फ ये बताना है क्यों अविलेय है। तो जैसे इसलिए अविलेय है, ईथर लुईस अक्षार प्रकृति के कारण जल में अविलेय होते हैं, उनकी लुईस अक्षार प्रकृति जो है उसके कारण वो जल में अविलेय होते हैं। तो आप ये एक लाइन लिखकर एक आंसर इजीली पा सकते हैं। सिक्स जैसे है फिल इन द ब्लैंक्स, आपको फिल आपको फिल करना है कि जो स्पेस है उसमें क्या आएगा और उससे बनकर क्या क्या बनता है। तो जैसे base plus dot dot is equal to nucleoside, तो बेस किसके साथ मिलकर न्यूक्लियोसाइड बनाता है, तो जैसे बेस शुगर के साथ मिलकर न्यूक्लियोसाइड बनाता है, तो आप एक नंबर यहाँ पर गेन कर सकते हैं। ऐसे ही nucleoside plus dot dot is equal to nucleotide, तो न्यूक्लियोसाइड किसके साथ मिलकर न्यूक्लियोटाइड बनाता है, तो न्यूक्लियोसाइड फास्फोरस के साथ मिलकर न्यूक्लियोटाइड्स बनाता है। तो आप इसको फिल करके एक नंबर इजीली प्राप्त कर सकते हैं। Then seven जो क्वेश्चन है इसमें I U P S C name पूछा गया है, C six H five C H two C H two N H two का I U P S C name लिखिए। तो बच्चों ये जो I U P S C name वाले क्वेश्चंस हैं ये बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। मोस्ट ऑफ द एग्ज़ाम्स जो हैं प्रीवियस ईयर के जो पेपर है I U P S C name लिखने को आते ही आते हैं। तो हमें I U P S C name का जो जो के जो क्वेश्चंस हैं वो हमको प्रिपेयर रखने हैं। तो जैसे ये क्वेश्चन है इसमें हमें I U P S C name बताना है इसका। तो जैसे इसका I U P S C name है टू फिनाइल एथानामाइन, तो इसका जो I U P S C name है टू फिनाइल एथेनामाइन इसका I U P S C name है। आप I U P S C name लिखकर एक नंबर गेन कर सकते हैं।
देन रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्वेश्चन नंबर आठ जो है, इसमें हमें जो स्पेस दिया गया है हमें इन्हें लिखना है, इनके बीच में क्या आएगा, किससे ये बनता है। तो फर्स्ट है फॉर्मेल्डिहाइड का 40 परसेंट जलीय विलयन डैश डैश क्या कहलाता है। तो 40 परसेंट जलीय विलयन फॉर्मेल्डिहाइड का क्या कहलाता है, तो ये फॉर्मेलिन कहलाता है। तो हमें यहाँ फॉर्मेलिन लिखना है, इसको फिल करना है और हम एक नंबर इजीली प्राप्त कर सकते हैं। सेकंड, एल्डिहाइडों का अपचयन द्वारा एल्किनो एल्केनों में परिवर्तन की अभिक्रिया क्या कहलाती है। यहाँ हमें डैश दिया गया है, यहाँ हमें फिल करना है कि वो अभिक्रिया क्या कहलाती है। तो ये क्लीमेंसन अपचयन अभिक्रिया कहलाती है, जहाँ एल्डिहाइडों का अपचयन एल्किनों में परिवर्तित हो जाता है। तो ये जो क्वेश्चंस है एक से आठ तक के जो क्वेश्चंस थे वो, वो एक नंबर कैरी कर रहे थे। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन जो है। नाइन जो क्वेश्चन है इसमें उपसहसंयोजन संख्या का क्या अर्थ है। इसमें हमें कोऑर्डिनेशन नंबर जो है उसको हमें डिफाइन करना है। तो एक नंबर में हम इसको आंसर दे के एक नंबर प्राप्त कर सकते हैं। सेकंड, निम्नलिखित परमाणुओं की उपसहसंयोजक संख्या क्या होती है। तो जैसे एक अनंत केंद्रित घनवीय रचनियाँ, इनकी हमें उपसहसंयोजक संख्या बतानी है। सेकंड, एक घनीय निबिड़ संकुलित संरचना, इनकी हमें ऑक्सीडे उपसहसंयोजक संख्या जो है उसको हमें लिखना है। तो एक नंबर का ये क्वेश्चन है। देन अब जो टेन से क्वेश्चन है, टेन नंबर से जो क्वेश्चंस आएंगे वो दो नंबर कैरी करेंगे। अब जो क्वेश्चन है वो टू मार्क के हैं। तो निम्नलिखित ठोसों का वर्गीकरण आयनिक, धात्विक, आणविक सहसंयोजकों में कीजिए। तो हमें वर्गीकरण करना है जैसे एस आई सी का, एच सी एल का, एन ए सी एल का और एफ ई का। तो हमें इनका वर्गीकरण लिखना है, आयनिक, धात्विक, आणविक सहसंयोजकों में करना है। तो ये नंबर दो नंबर का ये क्वेश्चन है। देन इलेवन जो क्वेश्चन है, क्लोरो एसिटिक अम्ल एसिटिक अम्ल से क्यों प्रबल होते हैं, प्रबल है क्यों? तो हमें ये बताना है कि क्यों प्रबल होते हैं। तो दो नंबर का दो लाइन लिखकर हम यहाँ पर दो नंबर प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह जो है, निम्नलिखित को समझाइए। यहाँ हमें एक डेफिनेशन के थ्रू इसको समझाना है। तो फर्स्ट पूछा है मोललता क्या होती है, इसको एक लाइन में डिफाइन करना है। पार्ट्स प्रति मिलियन क्या है, पीपीएम पूछा गया है क्या है, तो एक डेफिनेशन ही लिखनी है। दो नंबर का ये क्वेश्चन है, एक नंबर में मोललता पूछा है, एक में पार्ट्स प्रति मिलियन। तो या तो हम ये क्वेश्चन कर सकते हैं, डेफिनेशन लिख सकते हैं, या ये अथवा और में दिया जाएगा क्वेश्चन। तो और में करके पूछा गया है कास्टिक सोडा के चार ग्राम जो कि अणुभार 40 को जल में घोलकर 200 ग्राम विलयन बनाया गया, विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए। तो न्यूमेरिकल पूछ सकते हैं वो दो नंबर का, आप न्यूमेरिकल सोल्व कर सकते हैं या आप थ्योरेटिकल पार्ट वाला ये क्वेश्चन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है, नैनस्टर्ट समीकरण क्या है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नैनस्टर्ट समीकरण पूछी जाती है, दो नंबर में ये आई है।
तो आप ये तो नैन्स्टन समीकरण कर सकते हैं या भी और ये भी और में पूछा गया है, जैसे विद्युत वाहक बल ईएमएफ तथा विभवांतर में क्या अंतर है। तो आप या तो नैन्स्टन समीकरण कर सकते हैं या आप विभवांतर में क्या अंतर है उसको लिख सकते हैं। ये आप कर सकते हैं, विद्युत वाहक बल ईएमएफ या विभवांतर में क्या अंतर है। तो या तो नैन्स्टन समीकरण या ये तो एक ऑप्शंस में आते हैं। Then fourteen जो क्वेश्चन है, उपसहसंयोजन यौगिक तथा दृक लवण में क्या अंतर है, तो ये भी दो नंबर में पूछा गया है। Then fifteen क्या होता है जब, अब ये रिएक्शंस पूछ लेंगे कि क्या होता है जब जो एथिल इथाइल एथिल अल्कोहल की क्रिया क्षार की उपस्थिति में आयोडीन से करते हैं, तो हमें ये रिएक्शन सॉल्व करनी है दो नंबर में। क्लोरोफार्म को फिनॉल तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन के साथ गर्म करते हैं तो क्या होगा, ये रिएक्शन से हमें करानी है और हम दो नंबर प्राप्त कर सकते हैं। सिक्सटीन जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित को उदाहरण सहित समझाइए। विलियमसन ईथर संश्लेषण क्या है और सेकंड डाई एथिल ईथर की निर्जलीकरण अभिक्रिया, तो हम इसको लिख सके दो नंबर गेन कर सकते हैं। सेवनटीन जो क्वेश्चन है, परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को परिभाषित कीजिए, तो दो नंबर में डेफिनेशन पूछ ली है। खैर आवश्यक एमिनो अम्ल क्या है, उदाहरण दीजिए, तो अमीनो अम्ल बताने हैं, उनके एग्जाम्पल्स लिखने हैं। एटीन जो है, स्पष्ट कीजिए कि कॉपर आयन जलीय विलयन में स्थायी नहीं है क्यों, तो दो नंबर में रीजन बताना है क्यों। अब जो नाइनटीन से क्वेश्चन है वो तीन नंबर कैरी करेंगे, ऊपर के जो थे दो नंबर के थे। नाइनटीन में भौतिक रासायनिक अधिशोषण में तुलना कीजिए, तो तीन नंबर में पूछा गया है या अथवा करके पूछ दिया है। निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, पेप्टीकरण, अपोहन, हार्डी सुलझे नियम। तो या तो आप भौतिक रासायनिक अधिशोषण में तुलना कर सकते हैं या आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं, तो तीन नंबर में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब है मोललता, मोललता को परिभाषित कीजिए, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन नंबर में आता है, मोललता को परिभाषित कीजिए। सेकंड, दो तत्व ए और बी मिलकर ए बी टू और ए बी फोर सूत्र वाले दो यौगिक बनाते हैं। 20 ग्राम बेंजीन में घोलने पर 1 ग्राम ए बी टू हिमांक को 2.3 केल्विन अवनमित करता है, जबकि 1.0 ग्राम ए बी फोर से 1.3 के का अवनमन होता है। बेंजीन के लिए मोलर अवयमन स्थिरांक 5.1 केल्विन किग्रा मोल है, तो ए और बी के परमाणुवीय द्रव्यमान की गणना कीजिए। तो ये क्वेश्चन बी जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, तीन नंबर के क्वेश्चन है, तो दो क्वेश्चन इसमें ये पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस जो है, न्यूक्लियोसाइड तथा न्यूक्लियोटाइड में क्या अंतर है, तो हमें यहाँ डिफरेंस बताना है, क्या डिफरेंस होता है। Then DNA तथा आरएनए का पूर्ण नाम लिखिए, तो डीएनए और आरएनए जैसे डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल और राइबोन्यूक्लिक अम्ल, तो एक नंबर ये, दो नंबर ये, तो तीन नंबर का ये क्वेश्चन है ट्वेंटी वन।
फिर है कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो ये कॉलम है, हमें मैचिंग का क्वेश्चन दिया गया है कि जैसे ग्लूकोज जो है वो क्या है, सुक्रोज क्या है, स्टार्च क्या है, विकृतीकरण क्या है, क्लोरोफिल क्या है, एटीपी है। तो हमें मैचिंग सही मिलानी है। तो तीन नंबर का ये क्वेश्चन आ गया। ट्वेंटी टू क्वेश्चन जो है, अभिक्रियाएँ जो है उन्हें पूर्ण करनी है। जैसे अल्कोहल प्लस अमोनिया मिलकर क्या बनाती है, यहाँ हमें फिल करना है। तो ये दो तीन रिएक्शंस पूछ लेंगे आपको कि रिएक्शन को कराने पर क्या बनता है, क्या पूर्ण, क्या कौन सी रिएक्शंस ये होती हैं। तेईस जो क्वेश्चन है, संक्रमण तथा आंतरण, आंतर संक्रमण तत्वों की तुलना कीजिए। तो तीन नंबर में पूछा गया है, चौबीस एक प्रोटीन के 200 सेंटीमीटर जलीय विलयन में 1.26 ग्राम प्रोटीन है, 300 के पर इस विलयन का परासरण दाब 2.57 गुणा दस की घात माइनस तीन वायुमंडल पाया गया। प्रोटीन के मोलर द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। तो तीन नंबर में न्यूमेरिकल है, या और करके आ सकता है अथवा हेनरी का नियम लिखिए, निम्न पदों को परिभाषित कीजिए। मोलन्स क्या होता है और मोलरता। आप या तो चौबीस क्वेश्चंस में ये कर सकते हैं या और करके ये डेफिनेशन दे सकते हैं। ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन है, हैलोजन परिवार में गुणों के निम्न के संबंध में क्रमिक परिवर्तन समझाइए। तो आयनन ऊर्जा क्या होती है, ऑक्सीकरण अवस्था, इलेक्ट्रॉन बिंदुकता, इनको हमें समझाना है। छब्बीस जो क्वेश्चन है, किण्वन क्या है, सीरे से एथिल अल्कोहल किस प्रकार प्राप्त करते हैं, तो किण्वन लिखना है और सीरे से अल्कोहल कैसे बनता है उसको समझाना है। सत्ताईस कोलराउश का नियम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। फिर सेकंड, निम्न पर टिप्पणी लिखिए, तो हमें यहाँ टिप्पणी लिखनी है, प्रबल विद्युत अपघट्य और दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या है। अट्ठाईस जो क्वेश्चन है, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए समाकलित वेग समीकरण की व्युत्पत्ति कीजिए। तो समाकलित वेग समीकरण की हमें व्युत्पत्ति करनी है, तीन नंबर का ये क्वेश्चन है। अब जो क्वेश्चंस आ, इसमें ही सेकंड पार्ट है, संयोजकता आबंध सिद्धांत को संक्षेप में समझाइए। इस सिद्धांत के आधार पर संकुल ion F E C N three four negative ज्यामितीय तथा चुंबकीय व्यवहार को स्पष्ट कीजिए। तो दो नंबर में ये पूछा गया है, या और करके पूछ सकते हैं, स्थिर आयतन पर N two O five gram के प्रथम कोटि के तापीय वियोजन पर निम्न आंकड़े प्राप्त हुए। तो आपको ये कुछ आंकड़े दे रखे हैं, आपको उसके वेग स्थिरांक की गणना करनी है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। सेकंड, सिद्ध कीजिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने पर लगा समय नब्बे परसेंट पूर्ण होने में लगे समय का दो गुना होता है। तो ये न्यूमेरिकल दो नंबर में आ सकता है। उनतीस जो क्वेश्चन है, इसमें अंतरा हैलोजन यौगिक क्या होते हैं, ये हैलोजनों से अधिक क्रियाशील क्यों होते हैं, तो रीज़न लिखना है क्यों होते हैं, तीन नंबर का ये क्वेश्चन है।
फिर है प्रयोगशाला में ओजोन बनाने की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। तो ओजोन कैसे बनती है इसको हमें बताना है, या ऑप्शंस करके आएगा। और अमोनिया का अमोनिया का औद्योगिक उत्पादन कैसे किया जाता है, सचित्र वर्णन कीजिए। तो हमें अमोनिया बनाने की विधि पूछ सकते हैं। हैलोजन क्यों रंगीन होते हैं, तो पाँच नंबर का क्वेश्चन है, तीन ये दो ये तो फाइव हो गए। तो या तो आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं, आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो थर्टी जो क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, एक कार्बनिक यौगिक ए अणुसूत्र C three H six O जो टॉलेन परीक्षण नहीं देता है, अपचयन करने पर यौगिक B C three H eight O बनाता है। बी एच बी आर से अभिक्रिया करके ब्रोमाइड सी बनाता है, जो एल्कोहलिक के ओ एस से वर्गीकृत किए जाने पर alkene D C three H six बनाता है। ए बी सी डी की पहचान कीजिए। तो हमें इसमें ए बी सी डी की पहचान करनी है, तीन नंबर का ये है। और सेकंड पार्ट इसमें है निम्नलिखित यौगिकों के आई यू पी एस सी पद्धति में नाम लिखिए। तो ये कुछ हमें दिए जाएंगे, इनके हमें I U P S C name देने हैं। तो टोटल कितने नंबर का क्वेश्चन हो गया, पाँच नंबर का। या और करके पूछ लेंगे, पाँच नंबर के जो क्वेश्चन आएंगे उनमें ऑप्शन आता है। निम्नलिखित प्रत्येक संश्लेषण में छूटे हुए प्रा-, प्रारंभिक पदार्थ अभिकर-, अभिकर्मक अथवा उत्पादों को लिखकर पूर्ण कीजिए। तो हमें ये फिल इन द ब्लैंक है, इनको हमें फिल करके क्या बन रहे हैं, क्या कैसे बनते हैं, ये इनको हमें बताना है। तो पाँच नंबर के जो क्वेश्चंस हैं वो ऑप्शंस में ही आएंगे। तो ये chemistry का sample paper है, मॉडल पेपर है, इस टाइप से जो पेपर है वो आ सकता है। I hope इससे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे बोर्ड में। तो आप इस प्रैक्टिस सेल सेट को सोल्व करें और अच्छे से अच्छे मार्क मार्क्स आप chemistry में ला सकते हैं। और मैं ऐसे ही अलग-अलग पेपर्स के जो सेट है आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराती रहूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.